पतंजलि वाले बाबा रामदेव एक बार फिर से मुश्किलों में घिरते नजर आ रहे हैं, उनके ऊपर काले बादल मंडरा रहे हैं। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि उनका एक प्रोडक्ट दिव्य दंत मंजन, जिसको वो वेज कहकर बेच रहे थे, उसमें मिल गया है नॉनवेज। एक टूथपेस्ट जिसमें नॉनवेज मिल गया है। वो प्रोडक्ट जिसको वो प्लांट बेस्ड बता रहे थे, हर्बल बता रहे थे, शाकाहारी बता रहे थे, उस प्रोडक्ट के साथ उन्होंने खेला कर दिया है। और ऐसा खेला उन्होंने एक बार किया होता तो किया होता, वो इस खेल में माहिर हैं, धुरंधर हैं। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि वो जो भ्रामक खबरें फैलाने का जो मामला था, जो अभी हाल ही में वायरल हुआ था, जिस पर उन पर केस हुआ था, सुप्रीम कोर्ट पर उन्होंने माफी भी मांगी थी और इसके बाद इनके कई प्रोडक्ट को बैन भी किया गया था, ये सब आपको पता है। अब जनता सब जानती है वाले केस में आपको पता ही होगा कि पतंजलि प्रोडक्ट में आजकल क्या-क्या खेला हो रहा है। तो दिल्ली हाई कोर्ट में पतंजलि के एक प्रोडक्ट दिव्य दंत मंजन को लेकर एक याचिका दायर होती है, जिसमें ये बताया जाता है कि ये जो प्रोडक्ट है उसमें नॉनवेज मटेरियल मिला हुआ है, ऐसा याचिका में लिखा जाता है। कंपनी अपने इस प्रोडक्ट में यानी कि दिव्य दंत मंजन में समुद्री फेम मिलाती है। इसे कैटल फिश के नाम से जाना जाता है सामान्य भाषा में। अब कैटल फिश एक तरीके का मांसाहार पदार्थ है जो इस प्रोडक्ट में यूज किया जा रहा है, यानी कि ये एक तरीके का पेस्ट है जिसमें कैटल फिश नाम का एक पदार्थ यूज किया जाता है। अब बहुत से लोग जो कैटल फिश को नहीं जानते होंगे, समुद्री फेम का नाम पहली बार सुने होंगे, उन्हें हम बता देते हैं कि ये जो कैटल फिश होता है वो एक तरीके का एनिमल प्रोडक्ट होता है, यानी कि जंतुओं से बनता है। मछलियां जो मर जाती हैं समुद्र में, उनकी हड्डियां समुद्र के ऊपर पानी में तैरने लगती हैं। दूर से देखने पर ऐसा लगता है कि समुद्र के पानी के ऊपर कोई झाग जैसा चीज दिख रहा है, लेकिन वो दरअसल होती हैं मछली की हड्डियां और इसी का इस्तेमाल टूथपेस्ट में किया गया था। कैटल फिश में 80% कैल्शियम कार्बोनेट होता है, इसके अलावा उसमें फास्फेट होता है, सिलिका होता है और ऐसी अन्य चीजें जो है वो उसमें मिलती हैं। मोटी मोटा इसमें 80% जो होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट पाया जाता है, जो दांतों के लिए अच्छा माना जाता है और ये माना जाता है कि इससे दांत जो है वो मजबूत होते हैं, मसूड़ों को ताकत वगैरह मिलती है और इसी वजह से कई टूथपेस्ट में इसका इस्तेमाल किया जाता है और ऐसा ही इस्तेमाल पतंजलि के प्रोडक्ट में भी इसका किया जा रहा था। तो कोर्ट का दरवाजा खटखटाने वाले जो याचिकाकर्ता हैं एडवोकेट यतिन शर्मा, उनका ये कहना है कि वो और उनके परिवार वाले बड़े लंबे समय से इस मंजन, इस दंत मंजन का इस्तेमाल कर रहे थे और ये सोचकर वो इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल कर रहे थे कि ये प्रोडक्ट पूरी तरीके से शाकाहारी है। अब यतिन ने ये तक दावा किया कि बाबा रामदेव ने खुद एक वीडियो में ये स्वीकार किया है कि उन्होंने इस प्रोडक्ट में समुद्री फ्रेम यानी कि कैटल फिश का इस्तेमाल किया है। अब जब उन्होंने ये सुना तो उनको काफी बुरा लगा। उसके बावजूद भी इनका ये कहना है कि ये जो कंपनी है वो गलत तरीके से अपने प्रोजेक्ट की ब्रांडिंग कर रही है और ये कह रही है कि मंजन जो है वह वेजिटेरियन है, लेकिन इसमें मांसाहार मिला हुआ है। अब यतिन शर्मा जो हैं वो ये कह रहे हैं कि नॉनवेज पदार्थ का इस्तेमाल करने के बावजूद भी इस पर ग्रीन लेबल लगा हुआ है, यानी कि वेजिटेरियन होने का साइन, जो ग्रीन कलर का छोटा सा सर्कल सा बना हुआ होता है, गोल सा बना होता है सफ़ेद रंग के बॉक्स में, वो ग्रीन साइन ही इस बात का सिंबल होता है कि ये प्रोडक्ट जो है वो प्योर वेजिटेरियन है। और हम में से शायद अधिकतर लोग उसी साइन को देखकर, ग्रीन लेबल को देखकर ये समझ जाते हैं कि प्रोडक्ट शाकाहारी है और हम उसको ले लेते हैं। कई बार हम इस तरीके के प्रोडक्ट को उपवास वगैरह में भी यूज़ करते हैं। अब मैं खुद कहूँ तो व्रत में कई बार हम मंजन का इस्तेमाल करते हैं, दंत मंजन इस्तेमाल करते हैं, टूथपेस्ट का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद नाराज़गी तो होगी ही कि पूरे दिन के उपवास के बाद जब शुरुआत ही नॉनवेज से हो तो फिर उस उपवास का क्या ही मतलब है। अब यतिन ने कोर्ट से कहा कि उनका पूरा परिवार जो है वो ब्राह्मण परिवार है और इसलिए उनको काफ़ी बुरा लगा है, वो सदमे में है। उनका ये कहना है कि मांसाहारी प्रोडक्ट का हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, मांसाहारी प्रोडक्ट से हम बचते हैं। यतिन ने ये बताया कि जब उन्हें पता चला कि ये जो मंजन है, दंत मंजन, उसमें समुद्री फेम यानी कि कैटल फिश मिला हुआ है, तो उनकी भावना बहुत आहत हुई, क्योंकि उनके घर में नॉनवेज का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। उसके बावजूद भी वेज बताकर जब नॉनवेज प्रोडक्ट बेचा गया और उसका काफ़ी लंबे समय तक इस्तेमाल किया गया तो उनकी भावना आहत हुई है, होनी भी चाहिए। अब कोई चीज़ आपको वेज बताया जाए और आपको नॉनवेज खिलाया जाए तो इसमें आपत्ति दर्ज हो सकती है। हालांकि खाने और पहनने का सबका अपना अलग-अलग टेस्ट होता है। जो लोग नॉनवेज पसंद करते हैं वो नॉनवेज खाते हैं, जो वेज पसंद करते हैं वो वेज खाते हैं, लेकिन किसी प्रोडक्ट को झूठ बोलकर बेचा जाए वो सही नहीं है। पतंजलि की वेबसाइट के अनुसार ये जो दिव्य दंत मंजन है वो मसूड़े के साथ-साथ दांत के लिए भी जो है वो काफ़ी फायदेमंद है। शक्तिशाली औषधि से बनाया गया ये प्रोडक्ट है। इसमें जो है वो टूथ पाउडर का इस्तेमाल किया गया है जो मसूड़ों को मजबूत करने में सपोर्ट करता है। ये जो टूथ पाउडर है इसकी वजह से पायरिया नहीं होता है, मसूड़ों में जो रक्त बनने लगता है वो रुकने में मदद मिलती है। ऐसी कई दांतों से जुड़ी समस्याओं में लाभ होता है इनका ये प्रोडक्ट इस्तेमाल करने पे। बाकी आयुर्वेद से जुड़ा ये तमाम प्रोडक्ट बेचने का वादा करते हैं, प्लांट बेस्ड इनका प्रोडक्ट होता है ऐसा इनका कहना होता है। लेकिन फिलहाल अभी पिछली कुछ ऐसी घटनाएं जो लगातार सामने आई, जिसमें कोविड के समय इन्होंने अपनी एक दवा क्रोनोनिल बेची थी और विदेश की कंपनियों का मजाक उड़ाया था, एलोपैथ का मजाक उड़ाया था। सुप्रीम कोर्ट ने इनको बुलाया भी था, खूब डांट फटकार भी लगाई थी, उसके बाद इन्होंने माफी भी मांगी थी और ये कहा था कि अब इस तरीके का कोई भ्रामक विज्ञापन ये नहीं फैलाएंगे। लेकिन इसके बावजूद भी इनके प्रोडक्ट में ग्रीन वेजिटेरियन होने के बाद प्रोडक्ट में नॉनवेज जैसी चीजें मिलती हैं तो हैरानी होती है। बाकी आपको क्या लगता है वो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। आपको भी क्या लगता है कि सुबह उठकर सबसे पहले भगवान का ध्यान करने से पहले नॉनवेज खाना और नॉनवेज खाकर अपने आप को ये सोच लेना कि हमने जो है वो किसी तरीके का मांसाहार ग्रहण नहीं किया है, वो अपने आप में एक तरीके से जो उपभोक्ता है उसके साथ छलावा ही है। बाकी कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है, क्या आपको भी लगता है कि किसी भी तरीके के दंतमंजन में इस तरीके का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, और अगर इस्तेमाल किया गया है तो उसको नॉनवेज की कैटेगरी में रखकर बेचना चाहिए, ना कि वेज की कैटेगरी में। जो बहुत समझदार ग्राहक नहीं होता है, उपभोक्ता जो इस चीज़ की जानकारी नहीं रखता है, जो लिस्ट पढ़कर प्रोडक्ट को नहीं खरीदता है, जो सिर्फ साइन से ये जान लेता है कि वेज है कि नॉन वेज, उसके लिए बहुत घातक होता है। और हम में से अधिकतर लोग यही करते हैं, कौन पूरा लिस्ट पढ़ रहा है और ये जानने और समझने की कोशिश कर रहा है कि प्रोडक्ट में क्या कुछ लिखा हुआ है। इसकी वजह से कई बार इस तरीके की चीज़ें होती हैं। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप Bharat ek nayi soch देख रहे हैं। कमेंट सेक्शन में लिखकर अपनी राय प्रतिक्रिया देते रहिएगा। धन्यवाद।